नमस्कार संसार करांती की टीम इश्च मैं सोनीपत में मुझूद है और जैसा कि युवाउं की हम बात करें युवा बेरोजगारी का रोनर होते हैं और कई ने कई जो आए दिन रोड पर हादसे हो जाते हैं जो एकसिडेंट होती हैं उनमें मुख्य रूप से क्या कारण होते हैं उसी की जानकारी दोने के लिए हमारे साथ स्वयम मुझूद है राममेर टायर्स के डिरेक्टर हैं ललीजी उनसे जानने का प्रियास करते हैं क् बहुत से कारण होते हैं उसमें तो मुख्य रूप से कौन सा कारण आपको लगता है और क्या सावधानी रखनी चाहिए उसमें सबसे बड़ा कारण दो जीसमें नसा है नसे मा बच्चे चला है और एक कम एज़ के बच्चों को गाड़ी दे हैं उनके फैमिली वारे सबसे बड़ा कारण यह है उसमें एक तो नसे से अठके चलानी चाहिए गाड़ी नसा नहीं करना चाहिए और कम उमर के बच्चे को गाड़ी देनी चाहिए वो माब आपने द्यान रखना चाहिए खईबर स्पीड की बात कहां जहां तक की जाए तो अभी जैसे आप बता रहे थे स्पीड के बारे में भी कुछ आपका सोजा होता क्या कहना चाहिए स्पीड जिस तरह जो प्रावेट गाड़ी है जी उसकी स्पीड 120 या 102 गौर्वर्मेंट करें उसके इसाफ़ से करते हैं पुलिश वारे की जो गाड़ी है उसकी उसे ज्यादा स्पीड होनी चाहिए बत्की बसों की तरह सर्व की स्पीड एक होनी चाहिए लालेज जी एक चीज और देखने में आती है जैसे आपने तो अपना खुद का रोजगार कड़ा किया और युवाओं को और भी रोजगार दिया है चैर से पांच की आपका हैं स्टाप भी काम करता है तो आम तो पर आज के जो युवाओं में एक निरासा देगी जारी और बिरुजगारी का रोनर हो रहा है तो ऐसे में क्या लगता है बिरुजगारी है या नहीं और समाधन क्या है देखो जी गौर्मेंच के अजेंसी इनकी है लली जी इनका साब तोर पर कहना हुनर सब के अंदर होता है उसको पहचान ने लेना चाहिए हुनर है उसको निखारने की जरूरत है और अपने ताकत को पहचाने विरोजगारी कोई बड़ी समस्या नहीं है दूसरा रफ्तार की बात इन्हों की जैसे टा नसा नसा सबी समस्याओं की जड़ है नसे पर भी हंकुस लगाना चाहिए युवाओं को नसे से बचना चाहिए और भी तमाम इसे प्रकार की जानकारियों के लिए आप बने रही है संसार करांते के साथ सोनिपत से संसार करांते के लिए करमजीर आ रही है